नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर माता लक्ष्मी करेंगी आपके उपर धन की वर्षा बस चुपचाप फेंक देना यहां पर पांच जीरे के दाने रातों रात बन जाओगे आप करोडपती माता लक्ष्मी के प्रही हर प्रकार की समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती है और उन्हीं मसालों में से एक मसाला है जीरा जिसका इस्तिमाल वैसे तो आप लोग खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए करते हैं लेकिन ये बात आपको पता नहीं होगी की जीरे का अगर सही प्रकार से प्रयोग किया जाए तो ना केवल जीवन के हर प्रकार की समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती ह बलकि आपको साक्षात माता लक्षमी का वर्दान और आशिरवाद भी मिल सकता है। बलकि आपको साक्षात माता लक्षमी का इस प्रकार से वर्दान प्राप्थ हो सकता जिसके बाद ना केवल आपके जीवन से धन संबंधित परिशानिया खत्म हो जाएंगी बलकि आपको माता लक्षमी जी का वो वर्दान और वो आशिरवाद मिलेगा जिसके बाद आपके ज इसका उपाय का सही तरीके से किया जाएं तो आपकी आर्थिक स्थिती भी बहुत ही मजबूत रहती है। आपकी कुंडली में वास्तु दोश है, मंगल दोश है, शनी दोश है, आपके जीवन में बहुत सारी परेशानिया हैं, जिससे आप बहुत ज्यादा तूट चुके हैं। आपको हम जोतिश शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार जीरे के उन उपायों के बारे में बताने जा रही हैं। का प्रयोग अगर आप सही महूर्त पर सही तरीके से करते हैं, तो हर प्रकार की समस्याओं से आपको चुटकियों में मुक्ती मिल जाएगी, इसलिए दोस। तो इस विडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों जीरा एक बहुत साधारन सी चीज है, जो बड़े आराम से मिल जाती है, लेकिन इसका प्रयोग कैसे करना है, आपको वो आपको पता नहीं होगा, दोस्तों एक बात का ध्यान रखि तंत्र शास्त्र में जीरे के प्रयोग को सबसे उत्तम प्रयोग बताया गया है, तो यहां तक गया है कि अगर कोई व्यक्ती माता लक्षमी का आशिरवाद प्राप्त करना चाहता है, और वो सिर्फ जीरे का प्रयोग और जीरे का उपाय माता लक्षमी जी के सामने सही दिन इसलिए दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पे और आप परिवार पर सदैव बनी रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत के तुरंत दीजिए जय महालक्षमी और एक काम कीजिए कमेंट बॉक्स में अपनी राशी डाल दी जगह आपकी राशी के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा इस उपाय को करके आप कोई भी लाप पा सकते हों लेकिन इसके लिए आपको विडियो लाइक करना पड़ेगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालनी पड़ेगी देखिए सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है कर्ज मुक्ती का महाउपाय दोस्तों ये बात शायद आपको ना पता हो एक व्यक्ती कभी भी कर्ज लेता है तो मान के चलिए उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है वो खाना ठीक से नहीं खा पाता है उसकी इतनी परेशानिया आ जाती है जिसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं और आप भी अगर उन व्यक्तियों में से है जिसने कोई रिन ले रखा है तो आज आपको हम एक उपाय बताना रहे यह उपाय अगर आपने कर लिया तो आपके जीवन में चल रही है धन संबंधित परेशानिया तो आराम से खत्म हो जाएंगी अगर आप कहते हैं कि आपका रिन पूरी तरह से खत्म हो जाए तो इस उपाय को करने के लिए आपको पांच शुक्रवार यह क्या उपाय करना होगा अब शुक्रवार को ही दिन क्यों तो जो शुक्रवार का दिन होता है वो माता लक्ष्मी को समर्पित होता है शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर क्रिपा बरसाती है और यह जो उपाय हम आपको बताने जा रही ह यह उपाय करने के बाद आपको माता लक्षमी की वो कृपा प्राप्त होगी जिसके बाद आपका रिन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। यह पांच सब्ताह आपको यह उपाय करना है। पांच सब्ताह मतलब पांच शुक्रवार और पांच सब्ताह तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं, तामसिक भोजन का मतलब शराब, मदिरा, गुटका, पान, मसाला, मचली, अंडा ये सब चीजें आप नहीं खा सकते हैं, इस चीजों को छोड़ने के बाद अब आपको पहले शुक्रवार को सुभा उठना है, नहाना है, धोना है, लाल कपड़े पहनने हैं माता लक्ष्मी की पूजा में लाल कपड़े पहने हैं, बहुत ही शुब होता है, अब को एक लाल कपड़ा लेना है, लाल कपड़े में आपको एक मुठी जीरा रखना है, एक मुठी जीरा के उपर एक रुपया का सिक्का रखना है, इस लाल कपड़े को आपको मौली माता लक्षमी जी के मंदिर चले जाएए माता लक्षमी के। देखिए दोस्तों शायद ये बात आपको पता ना हो जब आपके घर की बरकत होती है। आपके घर की बरकत हो आपके घर की उन्नती हो तो आपको हम एक आसान सा उपाय बताने जा रहे या उपाय अगर आप लोग ने मंगलवार की सूर्यास्त के बाद कर लिया तो दोस्त आपके घर की बरकत भी होगी। आपके घर उनती भी होगी, लेकिन ये तीन मंगलवार आपको करना है, तीन मंगलवार करने के बाद आपके घर से सारी नेगेटिव शक्तिया खत्म हो. जाएगी और आपके घर पर पॉजिटिव उर्जा का वास हो जाएगा, आपको एक मिट्टी का दिया लेना है, मिट्टी का दिया के अलावा अगर आप लोग पीतल का पात्र लें, तो और भी ज्यादा शुब होगा, उसमें आपको गिन के 51 जीरे के दाने रखने हैं, तीन का परी नेगेटिव शक्तियां खत्म हो जाएगी और आपके घर पर पॉजिटिव उर्जा का वास हो जाएगा, इसी प्रकार से दोस्तों अब मान लीजिए आपके उपर कोई दोश लगा, वा है, मतलब मान लीजिए आपको किसी ने नजर लगा दी है, आप इस चीज को लेक के बड़ा परेशान है, आप चाहते हैं कि इन प्रकार के दोशों से, इन प्रकार की बुरी नजरों से आपको मुक्ती मिल जाए, तो एक सरल से उपाय हम आपको बता दे रही हैं, देखिए यह उपाय आपको शनिवार के सूरियास्त के बाद करना है, सूरियास्त के बाद क शनी को सूरियास्त के बाद एक मुठी जीरा लीजिए, एक मुठी जीरा लेने के बाद इसको अपने सर के उपर से बाईं और से दाईं और बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों बाईं और से दाईं और इस जीरो को घुमाना आपको घर के सामने जो भी आपके सडक पड़त और आपके उपर से नजर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, बस इस बात का ध्यान रखिएगा, यह उपाय सिर्फ शनिवार के दिन की जाता है, दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर किसी व्यक्ति का, राहु के तु उसका साथ नहीं देगा, वो व्यक्ति कितनी ही मेहंत कर ले, कितना ही परिश्रम कर ले, वो कभी भी आगे नहीं जा सकता है, और राहु के तु जिस व्यक्ति का साथ देता है, बह व्यक्ति अगर गलत निर्ने भी उस गलत निर्ने से भी उसको फाइदा पहुँचता है, और अगर आप चाहते हैं कि आपका राहु के तु आपका साथ दे आप जो भी निर्ने उस निर्ने से आपको फाइदा पहुँचे तो आपको भगवान विश्नु जी की शरण में जाना होगा। तीन ब्रहस पतिवार यह उपाय करना होगा। आपको भगवान विश्नु जी का दिन होता है, असुभा उठना है, नहाना है, धोना है, आपको पीले कपड़े पहनने हैं। क्योंकि भगवान विश्नु जी की पूजा में जब भी पीले कपड़े पहने जाएं तो वो पूजा तुरंत की तुरंत सिद्ध हो जाती है। आपको पीले कपड़े पहने एक लोटा लेना है, तामबे का लोटा लीजिए, उसमें पूरा जल भर लीजिए, एक मुठी जीरा लीजिए, आप किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाएं। आप पीपल के पेड के पास क्यों जाना है? पीपल के पेड में भगवान विश्नु जी का वास होता है. पीपल के पेड के पास जाए. सबसे पहले ये जो जीरा आपने एक मुठी लिया है, ये आपको पीपल पेड के दक्षिन तरफ बहा देना है. दक्षिन तरफ आपने बहा दिया, अब ये एक लोटा लीजिए पीपल के पेड को अर्पित कीजिए, इस जल को पीपल पेड की साथ परिक्रमा कीजिए, साथ परिक्रमा करते वक्त भगवान विश्नु जी का बीज मंत्र बोल दीजिएगा, ओम नमो वासुदेवाय नमा हम रिपीट कर दे रहे दोस्तों ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा इस बीज मंत्र का कम से कम आपको साथ बार जाप करना है, जितनी बार आप चक्कर लगाएंगे, साथ बार उतना जाप करना है, यह उपाय आप लोग तीन से ब्रहस्पतिवार कर, लीजिए तीन ब्रहस अस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें, धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए